Hey friends, welcome back to Vides Yatra channel. मैं हूं मयूरी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं IELTS वर्सेस NARIC एग्ज़ाम के बारे में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो, हम बात कर रहे हैं आज NARIC के बारे में। NARIC का अभी नेम चेंज हो गया है, E C C T I S करके हो गया है, ताकि आपको यूएस में जब भी स्किल वीज़ा के लिए अप्लाई करना होता है तो ये NARIC का जो भी सर्टिफिकेशन होता है वो आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है। तो मैं उसके बारे में आज पूरी डिटेल देने वाली हूँ। सबसे पहले NARIC होता क्या है, जिसका अभी नेम चेंज हो गया है। दूसरा, कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी कंट्रीज़ के अंदर NARIC जब UK आ रहे हैं तो NARIC देनी पड़ती है, NARIC का जो भी रिकमेंडेशन होता है वो किस तरह से हम दे सकते हैं वो आ, मैं डिस्कस करने वाली हूँ। उसके बाद उनकी जो वैलिडिटीज़ होती है वो कितने टाइम की होती है, कौन-कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, because of ये IELTS जैसा ही होता है, सेकेंड ऑप्शन होता है स्किल्ड वीज़ा के लिए। उसके बाद उसकी एग्ज़ाम्स क्या होती है, आ, उसके पैटर्न्स क्या होती है, आपको एग्ज़ाम देनी रहती है या फिर उसका लेटर लेना रहता है, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। फिर उसकी जो फ़ीस होती है, फ़ीस हम किस तरह से पे कर सकते हैं और उसको कहाँ जाके अप्लाई करना है, हमें कौन सी जगह पे उसके एप्लीकेशंस को डालनी है, किन लोगों को पिच करना है, डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है, वो सारी चीज़ें आज हम ये वीडियो में पूरा डिस्कस करने वाले हैं। सो, ये NARIC होती है वो किस तरह किसके लिए अप्लाई करनी होती है। फॉर एग्जांपल कि आपको कौन-कौन से वीज़ा के लिए अप्लाई करना रहता है, जैसे कि आप UK के अंदर स्किल वीज़ा के लिए अप्लाई करते हो, इनोवेशन के लिए अप्लाई करते हो, या कोई स्टार्टअप करना है उसके लिए अप्लाई करते हो, स्पाउस वीज़ा के लिए अप्लाई करते हो, या फिर कोई सिटीज़नशिप के लिए भी अप्लाई करते हो, तब ये NARIC आपको काफ़ी हेल्पफुल होता है। उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि इसकी एक्सपायर एक्सपायरी डेट नहीं होती, जैसे कि IELTS में टू ईयर का होता है, NARIC की एक्सपायरी नहीं होती है। और हाँ, जब आप UK के हो, अगर UK में पढ़ रहे हो, स्टूडेंट हो वहाँ पे, तो आपको ये NARIC या फिर और कोई अदर लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी की, की ज़रूरत नहीं होती है। जब आप NARIC के लिए अप्लाई करते हो तो इंडिया से या फिर कोई और कंट्री से जो उनकी मदर लैंग्वेज अलग होती है, नेटिव लैंग्वेज इंग्लिश नहीं होती है, वो लोग NARIC के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उनको ये कंपलसरी हो जाता है because of first language उनकी इंग्लिश रहती है। और उसके अपोज में जो कंट्रीज ऐसी होती है जहाँ पे जो लैंग्वेज फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश होती है, जैसे यूरोप में काफ़ी कंट्रीज़ होती है वहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक होती है, तो ऐसी कंट्री का लिस्ट में आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। ये सारी कंट्रीज़ इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ होती है, तो वहाँ से आप अप्लाई करते हो UK सिटीज़न के लिए, तो आपको ये NARIC की ज़रूरत नहीं होगी। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि इसमें कौन एलिजिबल हो सकता है। सबसे पहले 18 ईयर प्लस एज होनी चाहिए। उसके बाद आपको कोई भी कंट्री में जहाँ भी आपने आपका एजुकेशन कंप्लीट किया है वहाँ पे जो भी कॉलेजेस में लैंग्वेज आपकी इंग्लिश में होनी चाहिए, that means आपका ग्रेजुएशन इंग्लिश लैंग्वेज में होना चाहिए। सो, उसके बाद ही आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्टेबल होगी, because of English के अलावा वो एक्सेप्ट नहीं करने वाले। तो उसके लिए आपको सर्टिफाई करना पड़ेगा सी ई एफ आर के नॉर्म के हिसाब से, स्केल के हिसाब से आपका ग्रेजुएशन इंग्लिश में होना चाहिए। उसके बाद ये NARIC के लिए आप एप्लीकेबल हो सकते हो।
अब UK में NARIC के लिए आपको अप्लाई करना है तो कौन-कौन सी जगह से आपको सपोर्ट मिल सकता है। सबसे पहले UK में काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ पे मैंने यहाँ पे लिस्ट में डाला है कि इतनी यूनिवर्सिटीज़ आपको NARIC के लिए एप्लीकेबल कर सकती है। और दूसरा है स्टेटमेंट ऑफ कंपेबिलिटी डिपार्टमेंट्स वाले भी आपको हेल्प करेंगे NARIC के लिए। फिर उसके बाद हम बात करते हैं डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन क्या चाहिए? सबसे पहले डॉक्यूमेंटेशन में आपके पास चाहिए आपका जो भी लास्ट ग्रेजुएशन होता है उसके सर्टिफिकेट, फिर आपकी ट्रांसक्रिप्शन, उसके बाद आप कोई भी कंट्री से हो जहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज में आपका जो भी डॉक्यूमेंट है, सर्टिफिकेट्स है, वो कन्वर्ट नहीं होते तो आपको डॉक्यूमेंट्स को इंग्लिश में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करने पड़ेंगे। उसके बाद आपको लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो फिर NARIC के लिए वैसे भी अप्लाई कर सकते हो। तो इतनी डिटेल्स आपके पास रेडी होनी चाहिए। और हाँ, आपको अप्लाई करने के लिए मैं बायो में लिंक देती हूँ NARIC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ECCTIS करके, उसके ऊपर जाके आपको पूरा का पूरा फॉर्म भर के अप्लाई करना रहेगा NARIC के लिए, ताकि आप UK के लिए वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। मैंने आपको बता दिया कि IELTS के अलावा भी NARIC और ECCTIS exam का जो भी रिकमेंडेशन लेटर है उसको लेके भी आप UK के अंदर आपके स्किल वीज़ा के लिए और स्टार्टअप के लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपको इसी, इसी रिलेटेड कोई भी डिटेल चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करना। सो मैं हूँ मयूरी, जय हिंद।